आयरुवेदिक दवा से नहीं है कम मूली के पत्ते, इसके फायदे कर देंगे आपको हैरान नमस्कार दोस्तों, स्वागे थे आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों, मूली की सबजी, मूली के पराठे, सलाद में मूली तो सभी निखाया होगा जिस तरह से मूली सेहत के लिए फायदे मंद है, ठीक उसी तरह मूली के पत्तों में भी कई तरह के गुड़ पाये जाते हैं जो सेहत के लिए फायदे मंद होते हैं दरसल मूली के फायदों के बारे में तो आपने कई बार सुना होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि ठंड के दिनों में रोजाना मूली और इसके पत्ते भी सेहत के लिए काफी फायदे मन्द होते हैं अगर आप मूली के पत्तों की सबजी बना कर खाते हैं तो इसके फायदे भी आपको जान लेने चाहिए पहला है पाचनतंत्र, आपको बता दें कि मूली के पत्तों में मूली से ज़्यादा पोसत्त तो होते हैं, इसके साथ ही इसमें फाइबर भी अच्छी मात्रा में पाई जाती है, जो सरीर के लिए काफी फाइदेमन होती है, इसको रोजाना इस्तिमाल करने से पाचनतंत्र ठी कब्ज, या कब्ज और दस्त की समस्यों को निजात दिलाने में बहुत ही मदद करता है, आइरन, मूली के पत्तों में आइरन भी अच्छी मात्रा में पाए जाता है, जो खून की कमी को पूरा करता है, आइरन और फासफोरस इम्म्यून सिस्टम को बहुत बहतर बनाते हैं, थकान, इसमें थाइमीन पाये जाता है, जो थकान को दोर करने में हमारी मदद करता है, किडिनी स्टों या यूरेनरी ब्लेडर को दुरुस्त रखता है, और किडिनी स्टों को गला कर सरीर से बाहर निकालने में आपकी मदद करता है, अगला है पेट में जलन, आधा गिलास मूली के रस का सेवन करने से पेसाब के साथ होने वाली जलन और दर्द मिठ जाती है इसलिए अगर आपको पेट में जलन या पेसाब में जलन की सिकायत है तो आपको मूली के रस का इस्तिमाल करना चाहिए पेट से जुड़ी अन्य समझ जाए एक कप मूली के रस में नमक और मिर्च डाल कर सेवन करने से पेट साप हो जाता है और पेट का दर्द भी दूर हो जाता है आखरी है हिचकी मूली के कोमल पत्ते चबा कर उसका रस चूसने से हिचकी तुरन बंद हो जाती है झाल कर दो जाता है झाल कर दो जाता है